How to become system administrator in 2024 की प्लेलिस्ट में एक बार फिर से वेलकम है आपका। I am manjeetrawat, your online instructor. इस प्लेलिस्ट में अभी तक 34 वीडियोस हमने अपलोड कर रखी हैं और ये वीडियोस जो हैं तीन डिफरेंट पार्ट में हमने कैटेगराइज कर रखा है। पहला system administrator, sorry desktop troubleshooting, जिसमें हमने बेसिक नेटवर्किंग और डेस्कटॉप से रिलेटेड जो इशूज़ आते हैं उनके बारे में बात की थी। दूसरा जो मॉड्यूल है वो है डोमेन कंट्रोलर यानी सर्वर 2016 के ऊपर कैसे आप एडी की सर्विस को, DHCP, DNS, group policy, FSMO role, domain replication की सर्विसेज को डिस्क्राइब किया है। और तीसरा जो मॉड्यूल है, लास्ट मॉड्यूल है, वो है मेलिंग सर्विसेज की। मेलिंग सर्विसेज में अभी बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हमने आई थिंक दो वीडियो प्रोवाइड कर रखी है, जिसमें से पहले वीडियो में आपको गाइड किया था कि how we can create free trial account over office 365 portal, और दूसरे में हमने यूजर्स क्रिएट करके देखे थे, राइट। इस एडमिन सेंटर के बारे में बात की थी कि एडमिन सेंटर के ज़रिए आप क्या-क्या टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। तो बेसिक यूज़र एडमिनिस्ट्रेटर का कॉन्सेप्ट हमें क्लियर हो चुका है। हम इसके थ्रू यूजर्स क्रिएट करते हैं, पासवर्ड असाइन करते हैं, उनको लाइसेंस असाइन करते हैं, रोल असाइन करते हैं, और ये जो कंपोनेंट हैं यूजर्स की प्रॉपर्टीज़ के अंदर जो कंपोनेंट्स दिखते हैं ना, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होती है। मीन्स इनके, इनकी जो मीनिंग है, इनके अंदर जो चेंजेस हैं, वो सारी चीज़ें हमें मैनेज करने की ज़रूरत होती है in case of real environment. चलिए कुछ और पॉइंट यहाँ पे बात करते हैं यूजर्स की प्रॉपर्टीज़ में। जैसे ये सपोर्ट नाम का यूज़र बनाया था हमने, और इस सपोर्ट यूज़र को अटैच किया है teachmecloud dot net, जो कि हमारा पर्सनल डोमेन कंट्रोलर है, जो, अ, अ, जिसकी हेल्प से हम अपनी email सर्विसेज, जो अपने एम्प्लॉयज़ हैं उनको email आईडी प्रोवाइड करते हैं। अब देखिए यहाँ पे यूज़र नेम के पास एक और ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है which is alias, right. So aliases क्या होते हैं? Aliases basically is a type of duplicate name, इसको आप कंसीडर कर सकते हैं एज ए डुप्लीकेट नेम। और इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, राइट, इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, if you don't want to distribute, if you want, if you don't want to share your personal information, right, कुछ ऐसी जगह पे रिक्वायरमेंट होती है जहाँ पे आपको email आईडी प्रोवाइड करनी है, बट आप नहीं चाहते कि हमारी ऑफिशियल मेल आईडी सभी के पास पहुँचे, आ, तो उस केस में आप अपने एलियस को शेयर कर सकते हैं। अब डिफरेंस की बात करें तो इस पे जो भी बंदा, जिसको भी आपने शेयर कर रखा है इस email आईडी को, अगर वो बंदा इस पर्टिकुलर email आईडी पे मैसेज भेजेगा या email सेंड करेगा तो इनडायरेक्टली वो email आपको इस support at the rate teach me cloud dot net पे रिसीव हो जाएगा। वो, वो, वो मेल, वो अटैचमेंट, वो आपको इस पे रिसीव हो जाएगा। दूसरा बेनिफिट है कि आप कभी भी एलियस को डिलीट कर सकते हो। अगर आपको नहीं लगता है कि नहीं, I don't want to continue with this particular mail, और या आपको बहुत सारे एडवर्टीजमेंट के मेल मिलना स्टार्ट हो रहे हैं, तो उस केस में भी आप इसको कभी भी डिलीट कर सकते हैं या इस नेम को ही रिप्लेस कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से आपके ऊपर डिपेंड करता है।
मैनेज कैसे किया जाता है? आप अपने यूजर्स की प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, अकाउंट पे क्लिक करेंगे, मैनेज यूज़र नेम पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी नेम आप मेंशन कर देंगे वो आपके इस यूज़र के लिए एलियस बन जाएगा। ऑलरेडी एक ने-, नेम यहाँ पे मेंशन है, आप इस नेम को अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं, डिलीट करना है या फिर इसकी प्राइमरी मेल आईडी चेंज करनी है, वो सभी पार्ट आप कर सकते हैं। अगले पार्ट में अगर हम बात करें इसके एलियस प्रोवाइड करने की, तो एलियस में जैसे हमने यहाँ पे दे दिया टेस्ट, तो test at the rate teach me cloud dot net जो है ये इसका डुप्लीकेट नेम होगा और जो support at the rate teach me cloud dot net है ये इसका ओरिजिनल नेम होगा। You can say that primary email ID होगी। So I am going to add it. अगर कोई भी बंदा email भेजता है test at the rate teach me cloud dot net पे, तो उसको email इसी सपोर्ट वाले पे रिसीव होगी। कैसे, चलिए देखते हैं। हम ओपन कर लेते हैं अपना विजर्ड, इनकॉग्निटो विजर्ड, और यहाँ पे टाइप करते हैं office dot com. Office dot com पे ओपन करने के बाद need to log in through the support user, क्योंकि अभी हमने सपोर्ट वाले यूज़र को असाइन किया है, तो I am going to assign the, I am going to log in our office 365 portal with the help of support user, ताकि हम इस पे जो एक्टिविटी कर रहे हैं ना, एलियस वाली जो डुप्लीकेट email आईडी हम यहाँ पे असाइन कर रहे हैं, उसको, उसका प्रैक्टिकल हम आसानी से देख सकें। चलिए साइन इन करते हैं, switch with different account. User name है support at teach me cloud dot net, ठीक है। दूसरा, जो भी एलियस नेम है ना, आप कभी भी उस एलियस नेम से अपने office 365 के पोर्टल को लॉगिन नहीं करा पाएंगे, बिकॉज आप उन्हीं यूज़र से लॉगिन करा पाते हैं 365 पोर्टल को, आ, या तो वो करंट यूज़र हो आपके पास, जो एक्टिव यूज़र हैं उसकी लिस्ट में होने चाहिए, या फिर आप उस यूज़र को आ, एक रोल असाइन कर रखा है या लाइसेंस असाइन कर रखा है, तभी आपको ये विजर्ड देखने को मिलेगा। outlook ओपन कर लेते हैं, क्योंकि जो भी मेलिंग कन्वर्सेशन होगा वो आपके outlook पे होगा। और अभी हमारे पास जो एलियस है, रूट अकाउंट से जो हमने एलियस बना रखा था, उस एलियस पे आ जाते हैं। Alias name is test at the rate teach me cloud dot net. हमने पोर्टल को लॉगिन किया है support at the rate teach me cloud dot net, और इसी support at the rate teach me cloud dot net के साथ एलियस को अटैच कर रखा है which is test at the rate something. तो डू वन थिंग, किसी भी email आईडी से, चलिए हम अपने ना जीमेल का अकाउंट ओपन कर लेते हैं और इसी जीमेल अकाउंट के थ्रू टेस्ट को एक मेल भेजते हैं, एलियस के नेम से एक मेल भेजते हैं और चेक करते हैं कि क्या वो email हमें सपोर्ट में मिलती है। डेफिनेटली वो सपोर्ट में मिलेगी, क्योंकि you know that कभी भी आपके एलियस को एलियस को कभी भी मेल बॉक्सेस असाइन नहीं होता, इंडिविजुअल या separate specify mail boxes upload नहीं होता। तो चलिए कंपोज पे क्लिक करते हैं और एक email भेजते हैं, टेस्ट email भेजते हैं अपने एलियस वाले अकाउंट को, राइट। सपोर्ट से लॉगिन किया है और एलियस को भेजते हैं, तो वहाँ आपकी जो email है वो रीडायरेक्ट होकर मेन पे आनी चाहिए। Test at the rate something, test aliases, this is test email for O three sixty five aliases, ठीक है। चलिए करते हैं सेंड और इंतज़ार करते हैं। यहाँ से हमने सेंड किया एक प्राइवेट पब्लिक email आईडी से, जीमेल हमारा पब्लिक email आईडी कंसीडर किया जाएगा, और इसको हमने भेजा है किस पे, एलियस वाले नंबर पे, अकाउंट पे भेजा है। सो इंतज़ार करते हैं थोड़ा सा और हमें वो email यहाँ पे मिलनी चाहिए if everything is okay. Okay, sorry, actually test at the rate has been block. Actually मैंने जो एक्सटर्नल डोमेन है, जैसे जीमेल अकाउंट का डोमेन है ना, उसको हमने ब्लॉक कर रखा है, that's why we are unable to find it. चलिए इसी email आईडी से सेंड करके देखते हैं, जिस email आईडी पे हम लॉगिन किए हैं इसी से लॉग email सेंड करके देखते हैं एंड लेट्स सी क्या होगा। क्योंकि हमने एक्सटर्नल डोमेन को ब्लॉक कर रखा है तो एक्सटर्नल डोमेन पे हम email नहीं सेंड कर सकते। इसी के थ्रू एलियस का यहाँ पे एड्रेस प्रोवाइड करते हैं, test at the rate something, नाम दे देते हैं test email, this is test email for alias, ठीक है, एलियस के लिए email भेज रहे हैं। सेंड करते हैं, वेट करते हैं थोड़ा सा। चलिए यहाँ पे एक अनडिलीवर्ड का मैसेज आ रहा है क्योंकि हमारे इस अकाउंट पे ना लाइसेंस असाइन नहीं है, ठीक है, या इट इज़ नॉट एक्टिव क्योंकि लाइसेंस ना होने की वजह से ये एक्टिव नहीं है। And let me check with another account, the another alias name जो हमने सेटअप किया था, दूसरे एलियस नेम को एक बार ट्राई करते हैं। This is another alias name. अच्छा, we haven't save it, sorry, एक बार फिर से ट्राई करते हैं क्योंकि हमने सेव नहीं किया था इस कॉन्फ़िगरेशन को।
चलें एक बार फिर से देखते हैं, कहीं से भी चेक कर लेते हैं। ब्लॉक दिखा रहा है यहाँ पे, पेस्ट करते हैं, not this one, test at the rate teach me cloud dot net, test mail, यहाँ पे भी हम टेस्ट ही लिख देते हैं। सेंड करते हैं, अनडिलीवर्ड ना नहीं आना चाहिए। दूसरे वाले एलियस से हम एक बार सेंड करके देखते हैं। बेसिक सा टास्क है, इतना ज़्यादा कुछ है नहीं, क्योंकि मे बी एक्सटर्नल डोमेन को हमने ब्लॉक कर रखा है उसकी वजह से होगा, एंड लाइसेंसेस की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, so I think we are able to access the email. जो हमने एलियस बनाया था उस एलियस के नेम से हम इसको email को एक्सेस कर पा रहे हैं। तो लेट्स वेट, टेस्ट email. ठीक है, दिस इज टेस्ट email, ये हमारे जीमेल अकाउंट से आ रहा है। तो यस, एलियस के ऊपर जब आप मेल भेजेंगे, जो भी एलियस नेम पे मेल भेजेंगे वो इनडायरेक्टली आपके मेन अकाउंट पे आएगा, प्राइमरी अकाउंट पे आएगा, और आप इससे रिवर्ट बैक भी कर सकते हैं। ठीक है, आप एलियस नेम से कोई नया office 365 का पोर्टल लॉगिन नहीं कर पाएंगे, बाकी आप email सर्विसेज सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। तो गाइज ये एलियस की बात हुई, और एलियस के साथ साथ एक और पॉइंट यहाँ पे हम ऐड करना चाहेंगे यूजर्स की प्रॉपर्टीज़ में, क्योंकि इंटरव्यूअर कई बार क्वेश्चन पुटअप करता है एलियस और Alternate Email आईडी में डिफरेंस क्या है। तो जिस तरीके से आपने एलियस को देखा उसी तरीके से यहाँ पे एक Alternate Email आईडी का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है, जहाँ पे आप अपनी एग्जिस्टिंग जो करंट एग्जिस्टिंग Email आईडी है उसको आप असाइन कर सकते हो। जीमेल की हो गई या मेल की हो गई या अदर कोई Email आईडी है जिसको आप असाइन कर सकते हैं। बेनिफिट इसका क्या होता है, जब आप एग्जिस्टिंग Email आईडी असाइन करते हैं अल्टरनेट वाले पार्ट में, इट मीन्स दैट आप कभी भी अगर इसका पासवर्ड भूल जाते हैं या और कोई प्रॉब्लम आ जाती है, आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो Alternate Email आईडी के जरिए लॉगिन करा करके इसको रीसेट कर सकते हैं।
Right. So this is the use cases of alternate email ID और एलियस जो है डुप्लीकेट नेम है। अगर आप अपने प्राइमरी email आईडी की इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप एलियस का यूज़ करेंगे, और अगर आप अपने अकाउंट को प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हैं तब आप Alternate Email आईडी का इस्तेमाल करेंगे। उम्मीद है कि आज की क्लास में जो भी डिस्कशन हुआ वो समझ में आ गया होगा। और that's it for today's session. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, डिस्कस करते हैं मोर अबाउट इट। आज के लिए इतना ही guys, take care, bye bye, and do subscribe your on Teach Me Cloud YouTube channel. Bye guys.